जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल एग्जाम फतेह 2.0 में। UP triple S C video re exam, UP video re exam की परीक्षा किस माह में होगी ये मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा, एक अंदाज़ा आपको बताने की कोशिश करूँगा कि किस माह में हो सकती है, ठीक। और मैं भी इसकी तैयारी कर रहा हूँ, ठीक है, वीडियो एग्जाम की मैं भी तैयारी कर रहा हूँ और मेरा ये दृढ़ निश्चय है, मैंने ये सोच लिया है इस बार हर हालत में जो भी परिस्थिति हो हर हालत में सिलेक्शन लेना है और मात्र सिलेक्शन ना लेकर मैं एक टॉप रैंक में आना चाह रहा हूं। तो उस वजह से मैं ठीक उतनी पढ़ाई कर रहा हूं कि मेरे पास एक रैंक आ जाए, टॉप रैंक आ जाए। तो मैं किस तरह से पढ़ाई कर रहा हूं ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं वीडियो री एग्जाम। देखिए अभी तक तो मैं पेट के एग्जाम में लगा हुआ था, पेट्स के एग्जाम से पहले वीडियो की एग्जाम की तैयारी कर रहा था, लेकिन 10 दिन के लिए मैंने पढ़ाई को वीडियो वाली रोक दिया था और जो पेट वाली तैयारी है उसको कर रहा था, क्योंकि उसमें रीजनिंग बहुत ही कम आती, जीके का करंट अफेयर का पोर्शन बहुत ज़्यादा आता है, तो उसको मैं तैयार करने लग रहा था, ठीक है। लेकिन अब मैंने 3 से 4 से 5 दिन हो गए हैं, फिर से मैंने वीडियो की एग्ज़ाम की तैयारी शुरू कर दी है। आपको पता है कि रीजनिंग है, जीके और हिंदी है, 3 सब्जेक्ट ही इसमें आना है, ठीक है। परीक्षा के बारे में सबसे पहले अगर मैं आपको बताऊं, देखिए अभी पूरा नवंबर है, पूरा दिसंबर है और मेरे ख्याल से जनवरी के भी 15 दिन हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि जनवरी के जो लास्ट डेज होते हैं, 15 लास्ट डेज, यानी कि 15 जनवरी के बाद आपकी ये परीक्षा हो सकती, मुझे ऐसा लग रहा है। अब देखिए मैं भी तैयारी कर रहा हूँ, ठीक है। पिछले साढ़े सा-, साढ़े चार साल हो गए हैं कि इसके आवेदन शुरू हुए थे और फिर इसकी परीक्षा वगैरह सब कुछ हुई थी, ठीक है, दिसंबर महीने में। फिर इसका सब मामला आपको पता ही होगा, अब इसकी दोबारा परीक्षा होगी ये भी आपको पता है। देखिए मैं डेली का टारगेट फिक्स करता हूँ, मैं कैसे पढ़ाई, पढ़ाई करता हूँ, मुझे क्या करना है, जैसे कि मैं डेली हिंदी भी पढ़ना हूँ, मैं डेली रीजनिंग भी पढ़ना हूँ, ठीक है, और मैं डेली करंट अफेयर भी पढ़ना हूँ। अभी मैंने जीके को थोड़ा सा गैप दे रखा है, मैं ये सोच रहा हूँ कि मेरी 10 दिन में जो है हिंदी इतनी अच्छी हो जाएगी, ये जैसे कि अभी अगर मैं कोई हिंदी का प्रैक्टिस सेट लगाता हूँ तो मेरे उसमें हिंदी में से चा-, पचास में से इकतालीस या बयालीस क्वेश्चन हो पाते हैं। उसी प्रकार रीजनिंग का अभी मैं कोई भी प्रैक्टिस सेट सॉल्व करता हूँ तो उसमें भी इकतालीस से बयालीस क्वेश्चन हो पाते हैं। मैं ऐसा सोच रहा हूँ कि आने वाले दस दिन में मैं क्या कर रहा हूँ, अरविंद की तो एक तो रीजनिंग की किताब पढ़ रहा हूँ और उसके अलावा हिंदी की मैं ल्यूसेंट की भी पढ़ रहा हूँ और अरिहंत वाली बुक है वो भी पढ़ रहा हूँ। जैसे कि मान लीजिए कोई चैप्टर है वर्णमाला, तो सबसे पहले मैं वर्णमाला चैप्टर ल्यूसेंट से पढ़ता हूँ, उसके जो भी सौ क्वेश्चन है उसकी प्रैक्टिस करता हूँ, फिर मैं ल्यूसेंट पर चला जाता हूँ, ल्यूसेंट की जो भी थ्योरी है वर्णमाला में वो पढ़ता हूँ और जो भी उसके प्रैक्टिस के क्वेश्चन है वो मैं पढ़ता हूँ। इस प्रकार से मैं हिंदी को तैयार कर रहा हूँ, ठीक है। अभी लगभग मुझे ऐसा लग रहा है कि 10 से 12 दिन में मैं दोनों ही किताबें ख़त्म कर दूंगा, क्योंकि मेरा आधे से ज़्यादा सिलेबस हो चुका है, हिंदी में भी हो चुका है और ल्यूसेंट में भी हो चुका है। तो बस मेरे ख्याल से 10 से 12 दिन में मेरी दोनों ही किताबें ऐसी हो जाएंगी कि अगर आप किसी भी पेज को खोलकर मुझसे कोई भी प्रश्न पूछो तो मैं 99% परसेंट चांसेस है बता दूँगा, ठीक है। तो हिंदी की मैं तैयारी ऐसे कर रहा हूँ। रीजनिंग की अगर आपको स्ट्रेटजी मैं आपको बताऊँ, रीजनिंग की तैयारी मैं कैसे कर रहा हूँ, तो रीजनिंग के देखिए मेरे पास जो अरविंद की किताब है, मान लीजिए मैंने एक चैप्टर खोला, ठीक है, एक चैप्टर खोला सिटिंग अरेंजमेंट। तो जब मैंने अरविंद में सिटिंग अरेंजमेंट खोलने से पहले मैं यूट्यूब पर जाता हूँ, यूट्यूब पर जिसकी भी कोई भी चैनल है, ठीक है, अच्छा चैनल है, ठीक है, बड़े चैनल है, जो टीचर अच्छे हैं, वहाँ से जो भी तीन से चार क्लासेस होती हैं सिटिंग अरेंजमेंट की, चार से पाँच होंगे, वैसे तीन से चार ही होती हैं। तो सबसे पहले मैंने उसको पढ़ा, ठीक है, उसको देखा, उसके सारे नोट्स वगैरह बन, नोट्स के नोट्स सब बनाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। वो जो पहली बात तो वो जो क्वेश्चन कराते हैं वो मुझे मुझे पहले से ही आता होता है। दस में से एक दो क्वेश्चन ही ऐसे होते हैं जो मुझे नहीं आते होते, और जो मुझे नहीं आते होते हैं वो मैं अपने माइंड में ही स्टोर कर लेता हूँ। तो वो तीन से चार क्लासेस देने, देखने के बाद वही चैप्टर मैं बुक में खोलता हूँ और वो सारा चैप्टर मैं बिल्कुल जितने भी सौ से डेढ़ सौ क्वेश्चन है, सौ क्वेश्चन है, तो सारा कंप्लीट कर लेता हूँ। इस प्रकार से मैं तैयारी कर रहा हूँ। फिर अगला चैप्टर मान लीजिए नया निगमन है, फिर से मैं यूट्यूब पर जाता हूँ, तीन से चार क्लासेस देखता हूँ, फिर उसके बाद बुक पर आ जाता हूँ। तो ये मैं कर रहा हूँ, मैं ये टारगेट ये कर रहा हूँ आने वाले पंद्रह दिनों में, दस से बारह दिनों में हिंदी का अगर मैं कोई प्रैक्टिस सेट सॉल्व करूँ तो उसमें मेरे पैंतालीस बन जाएँ, पैंतालीस नेगेटिव मार्किंग को लगाकर। रीजनिंग का कोई प्रैक्टिस सेट मैं सॉल्व करूँ तो उसमें मेरे पैंतालीस बन जाएँ, ठीक है। करना मुझे पचास पचास है, जब तक एग्जाम आएगा तो मैं, ठीक है, एग्जाम में इंशाल्लाह पचास में से पचास हिंदी में और पचास में से पचास रीजनिंग में सही करके आऊँगा, क्योंकि ये पॉसिबल है। जीके में करना पॉसिबल नहीं, लेकिन इसमें करना पॉसिबल है, ठीक है। तो मैं वहाँ पर सौ बटा सौ इंशाल्लाह करके आऊँगा। फिर जीके की बात रही, जीके में मैं ऐसी तैयारी कर लूँगा कम से कम पैंतीस तो कर लूँ, तो मेरा स्कोर जो बन जाएगा नेगेटिव मार्किंग को लगाकर 135 बन जाएगा। और मुझे बिल्कुल यकीन है दावे के साथ कि अगर 135 प्रश्न में बिल्कुल सही कर आऊँ, करूँगा ज़्यादा बनेंगे 135, अगर इतने प्रश्न में सही कर आऊँ तो मेरा रैंक में नाम होगा, मैं एक रैंकर हूँगा। मैं आपको ये अपनी दिनचर्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ। जैसे कि अच्छा दिनचर्या भी मैं आपको बता दूँ कैसे मैं सुबह सुबह उठता। देखिए सुबह मैं उठता हूँ पौने नौ पे उठता हूँ, ठीक है। लगभग पौन घंटे में मैं थोड़ा सा फ्रेश वगैरह हो जाता हूँ, ठीक है, और साढ़े नौ से मैं अपनी पढ़ाई शुरू कर देता हूँ। साढ़े नौ से मैं अपनी पढ़ाई करता हूँ साढ़े बारह बजे तक, ठीक है। साढ़े बारह बजे तक पढ़ाई करने के बाद मैं उसके बाद नहाता हूँ। सुबह में सिर्फ फ्रेश होता हूँ, सुबह मैं नहाता नहीं हूँ, ठीक है। साढ़े बारह से नहाता हूँ, लगभग वो एक बज जाता है। फिर मैं लंच करता हूँ, लंच लगभग, ठीक है, मान लीजिए डेढ़ बजे तक या पौने दो बजे तक, दो बजे से फिर मैं पढ़ाई करने लगता हूँ। अब जो मैंने यहाँ पर तीन घंटे बताया ना आपको, साढ़े नौ से साढ़े बारह, तो इसमें मैं दस दस मिनट का गैप भी लेता हूँ, यानी कि ढाई घंटा ही पढ़ाई हो पाती है मेरी लगभग, ठीक है। तो उसके बाद मैं दो बजे पढ़ाई करता हूँ, दो से मैं लगभग पढ़ाई करता हूँ पाँच बजे तक, ठीक है। फिर पाँच से छः, साढ़े छः तक का मैं थोड़ा सा एक्सरसाइज करता हूँ, या मुझे थोड़ा थोड़ा बाहर टहलना है, या किसी की कॉल आ गई थी तो उसको कॉल रिसीव करना है या कॉल बैक करना है, ठीक है, किसी के मैसेज का रिप्लाई करना है, तो ये पाँच से साढ़े छः मैं करता हूँ, ठीक है। उसके जो दो से मैंने पाँच पढ़ा उसमें भी मैं दस दस मिनट का गैप देता हूँ, यानी कि वहाँ पर भी मेरी ढाई घंटे की पढ़ाई हुई है। तो अभी तक साढ़े छः बजे है और मेरी पाँच घंटे की पढ़ाई हो चुकी है। फिर मैं लगभग साढ़े छः या पौने सात बजे पढ़ाई करने दोबारा से बैठता हूँ।
और फिर मैं वो थोड़ी सी इंटरेस्टिंग चीज़ पढ़ता हूँ, जैसे कि करंट अफेयर अभी जो मैं पढ़ रहा हूँ ना, ठीक, वो स्पीडी वाली पढ़ रहा हूँ, ठीक है। अब मैं स्पीडी वाली कोई चैप्टर उठा लेता हूँ, जैसे कि नियुक्ति वाला है, ठीक है, तो वो सारी नियुक्तियाँ कर ली, मान लीजिए पचास से साठ नियुक्तियाँ हैं तो वो कर ली। स्पीडी में पढ़ रहा हूँ करंट अफेयर के लिए अभी एक साल में वो एक ही, ठीक है, एक ही है, एक साल में एक ही आती, उसी से मैं आप, अपनी तैयारी कर रहा हूँ, ठीक है। फिर वही लगभग पौने सात से मैं नौ बजे तक पढ़ाई करता हूँ, ठीक है। इसमें थोड़ा बहुत मेरा फ़ोन चलाना भी हो जाता है, ठीक है, जो यूट्यूब की वीडियो देखना है या थोड़ी बहुत मोटिवेशनल देखना है, या जो मैंने अपनी पढ़ाई की है, ठीक है, उससे रिलेटिव वैकेंसी वगैरह के बारे में, ठीक है, देखना है कि कब वगैरह ये सब एग्ज़ाम है, ठीक है। और मैं थोड़ा बहुत समय यूट्यूब को भी देता हूँ, तो वो भी मैं पाँच से साढ़े छः बजे के बीच बना लेता हूँ वीडियो और वही अपलोड कर लेता हूँ, ठीक है। तो कुल मिला के फिर नौ बजे आप मेरा डिनर होता है, नौ से लगभग साढ़े दस फिर मैं नहीं पढ़ता हूँ, फिर साढ़े दस बजे मैं पढ़ने बैठता हूँ, फिर वही लगभग एक है डेढ़ है, ठीक है, वो बज जाता है। और फिर उसके बाद मान लीजिए एक बजे अगर मैंने पढ़ाई छोड़ दी तो फिर मैं फ़ोन उठा लेता हूँ, थोड़ा बहुत सोने से पहले एंटरटेनमेंट कर लेता हूँ, ठीक है, थोड़ा सॉन्ग देख लेता हूँ या थोड़ी मोटिवेशनल देख लेता हूँ, या ये देख लेता हूँ कि पढ़ाई किस तरह करें, अपनी प्लानिंग किस तरीके की बनाएं। बस वही फिर डेढ़ बज जाता है या कभी एक बज जाता है, तो एक बजे मैं सो जाता हूँ। इसलिए बस मैं थोड़ा सा सुबह में लेट उठता हूँ, क्योंकि जो कोई बंदा सुबह जल्दी उठेगा, मान लीजिए सुबह पाँच बजे उठेगा, तो जाहिर सी बात है वो सुबह रात दस बजे ही सो जाएगा। अब कोई बंदा सुबह नौ बजे उठ रहा है तो जाहिर सी बात है वो एक बजे या डेढ़ बजे या दो बजे ही सो रहा होगा, ठीक। तो वो आप पर मैटर नहीं करता है, मैटर ये करता है कि सात से आठ घंटे आप पढ़ाई कर रहे हो चौबीस घंटे में से, ये मैटर करता है और कुछ भी मैटर नहीं करता है, ठीक है। तो यही मैंने अपनी दिनचर्या बतानी थी। आने वाले एक से दो या तीन दिन बाद मैं फिर से एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें फिर से मैं आपको अपने बारे में बताऊंगा कि मेरी तैयारी अब कितनी हो चुकी है, ठीक है। और दस से बारह दिन बाद मैं आपको ये भी बताऊंगा कि मेरे क्या पचास में से पैंतालीस क्वेश्चन बन रहे हैं हिंदी में, पचास में से रीजनिंग में पैंतालीस क्वेश्चन बन रहे हैं। अगर बन रहे हैं तो तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि अभी मुझे भी नहीं पता है कि क्या बन जाएंगे मेरे दस से बारह दिन बाद, लेकिन मुझे उम्मीद है और उम्मीद रखना ये बहुत अच्छी बात है, उम्मीद है तो बन ही जाएंगे इंशाल्लाह, ठीक है। तो आप सभी लोग भी कोशिश करते रहिए, UP triple S C video की तैयारी करते रहिए। पिछले साढ़े चार साल से, साढ़े चार साल पहले इसका प्रोसेस शुरू हुआ था, वैकेंसी आवेदन वगैरह शुरू हुए थे, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि जब इसकी परीक्षा हो जाएगी तो बहुत ज़्यादा समय इसकी नियुक्ति के लिए नहीं मिलेगा आपको, तो ये एक अच्छी बात है, इसलिए सब कुछ छोड़कर इसी में लग जाए। अगर अगर आपके पेट के एग्ज़ाम का ठीक मार्क्स कम है दो हज़ार बाईस वाले में, तो आप इसकी तैयारी ज़रूर कीजिए, क्योंकि अब जो भी वैकेंसी आएगी उसमें पेट में अगर जिनका स्कोर सत्तर के आसपास है उन्हीं का नाम आएगा। तो अगर सत्तर बहत्तर स्कोर आपका है तो, तो आप ठीक निश्चिंत रहिए, लेकिन अगर आपका पैंसठ है या साठ है या पचपन है या पचास है, जितना भी है, तो आप इस पर ही फोकस कीजिए अगर आपने ये फॉर्म भरा था, ठीक है। तो बस यही आपको बताता रहूँगा, ठीक है। मैं भी एक एस्पिरेंट हूँ, एक अभ्यर्थी हूँ, UP triple S C video की तैयारी कर रहा हूँ और इस बार मैं सिलेक्शन लेकर रहूँगा। क्या आप सिलेक्शन लेकर रहेंगे? अगर लेकर रहेंगे तो आप अपना पूरा रूटीन लिखिए कमेंट सेक्शन में और एक बार लिखिए कि मैं इस बार सिलेक्शन लेकर रहूँगा, साम दाम दंड व भेद, कोई भी तरीका मुझे अपनाना पड़े, जितना पढ़ना पड़े पढ़ूंगा, पूरा समुंदर खा जाऊँगा, पी जाऊँगा, लेकिन इस बार सिलेक्शन लेकर रहूँगा, ठीक है? तो बस यही आपको बताना। तो मिलते हैं हम लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथी।